चलिए कवर को बाहर निकालते हैं, यानी आने वाले समय में प्रॉब्लम करेगी गाड़ी में। मैंने ओपन किया था उसमें आपने देखा रहेगा कि यानी दोस्तों यह है ब्रांड न्यू टीवीएस की मोस्ट पॉपुलर Raider 125 और आप सभी को अच्छी तरह से पता होगा कि इसके इंजन के बारे में हम लोग स्टेप बाय स्टेप जान रहे हैं। इससे पहले की जो वीडियो हमने कवर किया था वो इसके आईएसजी जनरेटर के ऊपर कवर किया था कि कैसे कैसे इसका सेल्फ का मैकेनिज्म काम करता है। अब उस वीडियो को देख के हमारे काफ़ी सारे मैकेनिक ये कमेंट करके बता रहे हैं कि आप इसको जो है होंडा की किसी गाड़ियों से कंपेयर कीजिए कि उसका आईएसजी सूखे में कैसे रन करता है और इसके अंदर जो है ऑयल डालना क्यों ज़रूरी पड़ गया। बट वो तो कंपेयर करेंगे बाद में, पहले जो मैंने स्टेप बताए हैं वो पहले क्लियर कर लेता हूँ। जैसा कि मैंने बताया कि इसके मैग्नेट साइड ओपन करेंगे, फिर इसके क्लच साइड ओपन करेंगे और ओपन करेंगे इसके हेड को। तो पहले स्टेप में हम लोग ने क्लियर कर दिया इसके आईएसजी सिस्टम को। दूसरे स्टेप में हम लोग इसके अंदर इसके हेड को ओपन करेंगे, क्यों वो मैं अभी बताऊंगा। और तीसरे स्टेप में इसके क्लच को ओपन करूंगा। अब आपको बताते चलें, इसके में जब इसके हेड के और इसके ब्लॉक के कंप्लीट मैकेनिज्म को देखता हूं या हमारे कोई भी मैकेनिक भाई देखते होंगे तो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे होंगे कि इसके अंदर ब्लॉक ऐसा लगता है कि टीवीएस फिनिक्स का और हेड इसके अंदर टीवीएस विक्टर का डाला गया है। मैं भी इस चीज़ को लेकर काफ़ी कंफ्यूज हूँ। अगर इसके अंदर टीवीएस विक्टर का हेड दिया रहेगा तो मैं उस चीज़ से काफ़ी डिसअपॉइंट हो जाऊंगा, क्योंकि विक्टर के अंदर आता था 3 वाल्व इंजन और वही एक बड़ा कारण बना जिसके वजह से उस गाड़ी को डिसकंटिन्यू कर दिए, सिर्फ 3 वाल्व को लेकर और सेल्फ को प्रॉब्लम को लेकर। तो मुझे इसके हेड को देखकर ये लगता है ना कि इसके अंदर 3 वाल्व का इंजन लगाया गया है। और एक विक्टर में और प्रॉब्लम था सेल्फ का, वन वे बार बार ख़राब हो जाता था। जैसे कि मैंने पिछले हफ्ते ही बताया कि वन वे के रोलर टूट जाने की वजह से पूरा इंजन खोलना पड़ा। तो वन वे का प्रॉब्लम तो कंपनी रिकमेंडेड इसको जो है रीडिज़ाइन करके थोड़ा सा इसके इंजन को ट्यून करके इसके अंदर सेल्फलेस कर दिया गया है, तो वो तो प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया गया है। अब ये देखेंगे इसके हेड को खोलने के बाद कि इसका कूलिंग सिस्टम और इसके हेड के वाल्व के अंदर क्या 3 वाल्व डाले गए हैं या नहीं, क्योंकि वो जानना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगी। और मैं अगर आपको दिखाते चलूँ तो टीवीएस विक्टर के अंदर यहाँ पे 3 वाल्व लिखा आता था, बट राइडर के अंदर कहीं पे भी आपको टैंक में देख लें, राइट हैंड साइड के पैनल में देख लें, फ्रंट से आप कहीं भी देख लें, इसके यहाँ पे देख लें, कहीं पे भी नहीं। इधर इंटेलिगो वीकेंड मोड ऑन करके लिखा हुआ, राइट हैंड साइड टीवीएस और ऊपर राइडर, कहीं पे भी आपको 3 वाल्व का ऐसा इंडिकेशन या कोई ऐसा मार्किंग वगैरह देखने को नहीं मिलता है। अब चलिए मैं इसके डायरेक्ट टैंक वगैरह उतार के हेड को ही ओपन करके आपको दिखा देता हूँ कि 3 वाल्व है या 2 वाल्व है। 3 वाल्व इसलिए हमारे मैकेनिक और कस्टमर और राइडर्स के लिए ख़राब हो जाता है क्योंकि वो काफ़ी पतले पतले होते हैं और बेंड होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि है या नहीं है, बने रहें। और जिसको जो भी लगता है अपना एकदम जो दिल में जो विचार है वो हमें कमेंट करके बता दीजिए। ऐसे नहीं कि वीडियो देखने के बाद आप कमेंट कीजिए, आप अभी हमें तुरंत बताइए कि इसके अंदर 3 वाल्व होगा या 2 वाल्व होगा, एकदम क्लियर करके बता दीजिए, वरना मैं खोलने वाला हूँ ही। चलिए मैं आपको खोल के दिखाता हूँ, उससे पहले एक फाइनल स्टार्ट करके दिखा देता हूँ।
गाड़ी एकदम परफेक्ट स्टार्ट है, साउंड वगैरह में भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इसके हेड को खोल के सिर्फ ये जानेंगे कि तीन वाल्व है कि दो वाल्व है। चलिए देखते हैं गाड़ी है कैसे ओपन करना है, क्या ओपन करना है, ये जानना जरूरी है। सबसे पहले इसके सीट को निकालेंगे, चाबी को प्रेस करके ऐसे सीट निकालेंगे, फिर इसके दो बोल्ट को यहाँ पे खोलेंगे। ये बोल्ट ओपन करने के बाद राइट हैंड साइड के पैनल को ओपन करेंगे और लेफ्ट हैंड साइड के पैनल को ओपन करेंगे। इसे इस तरह से निकालिएगा तो इसके अंदर स्क्रू देखने को मिलेगा, ये आप ज़रूर देख लीजिएगा वरना पैनल टूट जाएगा खोलते समय। लेफ्ट हैंड साइड एकदम यहाँ नीचे रहेगा। चलिए टाइम ज़्यादा नहीं लेते हैं, वैसे भी हमारे मैकेनिक भाई थोड़ा सा ऊपर नीचे इधर उधर करके खोल ही लेते हैं, क्योंकि नई गाड़ी में थोड़ी सी परेशानी होती है। यहाँ आपको स्क्रू देखने को मिलेगा, अंदर स्क्रू देखने को मिलेगा, नीचे स्क्रू देखने को मिलेगा, इस तरह से रिपीट टाइप लॉक्स मिलेंगे, तो काफ़ी टफ होता है बट खोल लेंगे, आप बेफिक्र रहिए। इस तरह से बोल्ट वगैरह खोलिएगा सब निकल जाएगा। चलिए इसे निकालते हैं, टाइम बिल्कुल नहीं लेंगे। जैसा कि मैंने बताया ज़्यादा टाइम आपका नहीं लेंगे। इसके टैंक को ओपन कर दिए हैं। अब टैंक को ओपन किया, अब अंदर थोड़ा देख लीजिए। यहाँ पे इसका, इसकी जो बैटरी लगी हुई है, इस जगह पे आपको एक बड़ा सा 60 एम्पेयर का एक फ्यूज देखने को मिलेगा। बाकी टोटल फ्यूजेस जो है इसके इस जगह पे दिए हुए हैं। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन टाइप कुछ दिया हुआ है, सूचना क्या लिखा हुआ है, do not tamper with fuse. और यहाँ पे इसका जो है ये लगा हुआ है फ्लैशर, इस जगह पे इसके gear position sensor, VS sensor, और यहाँ पे इसके हेडलाइट के रिले दी गई हुई है। और इसके यहाँ पे टाइमिंग चेन एडजस्टर, इस जगह पे थ्रोटल बॉडी, ये इसका इंजेक्टर सेटअप, ये इसका इग्निशन कॉइल, ये इसके चार्जिंग के लिए सॉकेट, ये इसके फ्यूल पंप के लिए, और ये इसका जो है पर्ज वाल्व का सॉकेट है। वायरिंग की जब डिटेल बताएंगे, जब इन सारी चीज़ों को कवर करेंगे। अभी जो मेन फोकस है, पूरी डिज़ाइन देख के मुझे डर लग रहा है, क्योंकि सेम टू सेम ऐसे ही डिज़ाइन किया गया है टीवीएस की विक्टर को, और वो भी फेल हो गई, एकदम चली नहीं। तो चलिए मैं इसे हम सारे बोल्ट को निकालते हैं और आपको डायरेक्ट दिखा देते हैं। आपको एक बार राइट हैंड साइड से भी दिखाते हैं कि आप देखिए और अनुमान लगाइए। अभी भी आपके पास टाइम है, अभी भी आप कमेंट करके बताइए क्या 3 वाल्व है या 2 वाल्व है। राइट हैंड साइड से देखेंगे तो यहाँ पे एक ECU लगाया गया है, इसके साथ एक और यूनिट दिया गया है, ISG कंट्रोलर ये लगा हुआ है यहाँ पे। इससे सेल्फ काम करता है और इससे हमारी गाड़ी का सेंसर्स और एक्चुएटर्स काम करता है। राइट हैंड साइड से इस प्रकार से आपको थ्रोटल बॉडी देखने को मिलेगा। यहाँ पे इसका स्पार्क प्लग यूनिट लगा हुआ है, यह इस गाड़ी का ऑक्सीजन सेंसर है। और यहाँ पे इस गाड़ी के अंदर जो है ऑयल इस जगह से चढ़ता है, यहाँ पे इस बोल्ट से। अब चलिए मैं आपको इसके सारे बोल्ट को बिना टाइम वेस्ट के ओपन करता हूँ, डायरेक्ट दिखाता हूँ।
ये इस तरह से चार बोल्ट ओपन करेंगे, फिर इसके हेड के कवर को आप बाहर ले सकते हैं। ओए होए क्या है, जी हाँ 3 valve. चलिए कवर को बाहर निकालते हैं। यानी आने वाले समय में प्रॉब्लम करेगी गाड़ी, और जिस समय प्रॉब्लम करेगी ना मैं डायरेक्ट आपको दिखाऊंगा। ये एक तरह से बाहर से लिख के देना चाहिए। आप देखें अपाची फोर वी के अंदर फोर वी कंप्लीट लिखा हुआ है, और आप जितने भी गाड़ियों में देखेंगे एक्सट्रीम वगैरह में सब में फोर बी टू वी इस तरह से मेंशन किया रहता है। तो इसमें एक जगह कहीं पे भी मेंशन कर देना चाहिए कि इसके अंदर 3 वाल्व का इंजन दिया गया है, ताकि कस्टमर्स को या मैकेनिक को पता चल सके कि इसके अंदर भैया 3 वाल्व का इंजन है। वो आप लेना और ना लेना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप देख लीजिए, मैं इसके अंदर दूंगा 3 वाल्व और दे दिया गया है। सेम टू सेम हेड, यानी इधर नीचे क्रैंक केस का तो पोर्शन मैं नहीं कह सकता, लेकिन ये जो है ये सिस्टम, ये ब्लॉक असेंबली जो फिनिक्स का, क्योंकि 125 सीसी की फिनिक्स आते थी। याद रखें मैं फिनिक्स कर रहा हूँ क्योंकि कंपनी का भी नाम जो कहने का मतलब था वो फिनिक्स था। अब कितने सारे एक्सपर्ट आएंगे उठ कर बोलेंगे फोनिक्स फोनिक्स, वो पी एच जो है ना उसके बाद ओ है, तो पी एच के बाद जो ओ है ना वो ओ साइलेंट है, तो फोनिक्स फोनिक्स मत करिए, फिनिक्स है उसका नाम। तो ये जो है 125 सीसी का फिनिक्स का ब्लॉक है, हेड असेंबली वही विक्टर का है। क्योंकि मैं हर एंगल से अगर मैं दिखाऊं, अभी हाल ही में मैंने ओपन किया था उसमें आपने देखा रहेगा कि इसी सेम प्रकार से उसके अंदर भी स्प्रिंग है, इस तरह से स्टॉपर बोल्ट लगा हुआ है, एक सिंगल वाल्व इस साइड पे मिलेगा, दो वाल्व इसके इंटेक साइड मिलेंगे। सेम टू सेम विक्टर का इसके अंदर हेड के वाल्व दिए गए हैं। और टीवीएस की गाड़ी में ज़्यादातर इंजन के अंदर आपको कोई ख़ास बदलाव देखने को नहीं मिलेगा, एक ही इंजन को फेरबदल करते रहते हैं। अब आप एक थोड़ा सा एग्जाम्पल तो आपको चाहिए रहेगा, जैसे कि आपने अभी देखा रहेगा पहले कि उसकी स्पोर्ट जाती थी 100 सीसी की, तो उसका इंजन उन्होंने रीडेवलप नहीं कर पाया, तो फिर क्या किया 110 सीसी का इंजन जो स्टार सिटी का आता था, रेडियन का आता था, वो इंजन उठा के डायरेक्ट स्पॉट पे भी ऐड करके 110 सीसी इंजन उसके अंदर भी ऐड कर दिया। यानी 100 सीसी के सेगमेंट में इसके पास जो एक्सल 100 है लूना के सिवा कुछ इसके पास नहीं है। चलिए मैं राइट हैंड साइड से दिखाता हूँ। देखना राइट हैंड साइड से कुछ इस प्रकार से गाड़ी हमारी दिखेगी। 3 वाल्व का इंजन, काफ़ी बेहतरीन इंजन डिजाइन किया गया है। इस साइड से भी अगर देखें तो यहाँ पे एक तांबे का वॉशर दिया गया, जिससे क्लियर पता चलता है कि यहाँ से ही ऑयल इसका ऊपर आएगा, हेड में ट्रांसफ़र होगा। अब जब गाड़ी का फुल इंजन ओपन करेंगे ना तब पता चलेगा कि इसके अंदर जो ऑयल फ्लो सिस्टम है वो किस तरह से फ्लो करता है। इसका जो लुब्रिकेशन सिस्टम, बीच में एक हॉल दिया हुआ है, क्या ब्लॉक में क्या होता है विक्टर के एक गोल सा हॉल दिया होता है वो रिटर्न ऑयल के लिए, वो चीज़ उसके बाद ही पता चलेगा जब इसके पूरे इंजन को ओपन करेंगे। तो चैनल के ऊपर इसी तरह से आप बने रहें, रेगुलर वीडियोस आपको मैं दिखाता रहूँगा बढ़िया बढ़िया और अपडेट देता रहूँगा ताकि हमारे मैकेनिक भाइयों को सीखना मिल सके। टाइमिंग को लेकर देखें तो टाइमिंग को लेकर आपको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं, वही सेम ये एरो इस साइड रहेगा, ये इस साइड रहेगा और ये जो डॉट सा बना हुआ ना वो यहाँ पे रहेगा टॉप में। तो इंजन को लेकर घबराने की कोई आवश्यकता नहीं, सिर्फ बाहर ही बाहर चेंजेस है। इंजन में आपको कोई खास बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं इस वीडियो से आपको ये पता चल गया होगा कि टीवीएस जो राइडर है, रेडर जो है, वो उसके अंदर भी आपको 3 वाल्व देखने को मिलेगा। तो काफ़ी सारे मैकेनिक भाई हमारे कंफ्यूज थे सेल्फ को लेकर, पहले स्टेप में क्लियर कर दिया, दूसरे स्टेप में 3 वाल्व है ये जानकारी दे दी, तीसरे स्टेप में इसके क्लच को खोलेंगे और देखेंगे क्लच के अंदर फिर से हॉजिंग का साउंड आएगा क्या, जिस तरह से टीवीएस की विक्टर में आया करता था। सारी चीज़ें एक्सप्लेन करेंगे, काफ़ी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वीडियो लाएंगे, जो भी अपडेट रहेगा शेयर करते रहेंगे। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नेक्स्ट अपडेट आपको मिलता रहे।